DRx health and beauty family में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे povidone-iodine ointment के बारे में। इसको कौन सी कंपनी बनाती है, इसके इंग्रेडिएंट्स क्या-क्या हैं, इसकी प्राइस क्या है, इसका उपयोग क्या है, इसका साइड इफेक्ट क्या है। तो दोस्तों, उससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। चलिए दोस्तों, हम स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, povidone iodine ointment Cipladine brand के नाम से मार्केट में अवेलेबल है। दोस्तों, Cipladine marketed by Cipla limited है। यह सिप्ला के द्वारा मार्केट में बेची जाती है और यह एक रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क मेडिसिन है। दोस्तों, यह topical bacteria, spores, fungi, yeast, protozoa and virus के अगेंस्ट बहुत ही इफेक्टिव है। दोस्तों, इसके कंटेंट की बात करें तो इसमें povidone iodine IP 5% weight wise इसमें पड़ा हुआ है और इसमें iodine 0.5% वेट वाइज है। और आप देख सकते हैं, यह इसको हम 25 डिग्री से नीचे टेम्परेचर पे इसको हम स्टोर कर सकते हैं। दोस्तों, इसके प्राइस की बात करें तो यह 10 ग्राम का ट्यूब मात्र उनतीस रुपए में आता है और यह 20 ग्राम 30 ग्राम के ट्यूब में अवेलेबल है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं इसके उपयोग के बारे में। इसका उपयोग हम जलने पर या चोट लगने के कारण कट जाने पर या छिल जाने पर या किसी भी तरह का फंगिसाइड, फंगी इन्फेक्शन है, स्किन इन्फेक्शन है, उस केस में हम इसका उपयोग कर सकते हैं। Cipladine का उपयोग अगर हम ड्रेसिंग कर रहे हैं अपने घाव पे, उस केस में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले इसका इस्तेमाल करने से पहले हम उस घाव को स्प्रिट से अच्छी तरह से धुल के और इस ointment को हम लगा के और उस पर ड्रेसिंग कर सकते हैं। इसका उपयोग हम दिन में 2 बार कर सकते हैं और यदि आप ड्रेसिंग करते हैं तो ध्यान रखें कि हर 24 घंटे बाद अपनी ड्रेसिंग को खोलें और उसको अच्छे से स्प्रिट या हाइड्रोजन से धुल के और फिर इस cipladine ointment को लगा के और फिर से आप उसका बैंडेज करें। दोस्तों, इसका उपयोग हम एक्सटर्नल यूज के लिए करते हैं। ध्यान रखें कि इंटरनल यूज के लिए इसका उपयोग न करें। और अगर हम इसके साइड इफेक्ट की बात करें तो Cipladine का कोई साइड इफेक्ट नहीं है। और यदि आप इसको 2 बार से अधिक लगाते हैं तो हो सकता है कि आपको उस जगह पे थोड़ा सा इरिटेशन हो सकता है, बट वैसे इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। आशा करते हैं कि यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।